आपसी कलह आपके परिवार में देखने को मिल रही है? क्या डिम्पल यादव को वो जगह दी जा रही है जो जगह आपको नहीं दी गई है? लेकिन ये तमाम जो सवाल खड़े होते हुए नजर आए परिवार पर, तो aparna yadav ने ये तमाम सवालों को दरकिनार कर दिया, यानी कि खारिज कर दिया। वो कहते हुए नजर आई कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कामों से प्रभावित हुई हैं और नरेंद्र मोदी की विचारधाराओं को आगे ले जाकर उनके नेतृत्व में ही काम करना चाहती हैं। लेकिन उस चुनाव में भी aparna yadav ने अगर मैनपुरी से मना कर दिया चुनाव लड़ने से, कन्नौज से मना कर दिया चुनाव लड़ने से, बदायूं से चुनाव लड़ने से मना कर दिया, लेकिन रायबरेली पर तो संतुष्ट होती हुई नजर आई थी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने रायबरेली से उन्हें उतारने का फैसला नहीं किया। भारतीय जनता पार्टी की गलती है, लेकिन aparna yadav अभी भी अगर कोई फैसला नहीं लेती है तो वो उनकी गलती होगी। इसलिए ये कहा जा रहा है कि aparna yadav को अब फैसला ले लेना चाहिए कि अब वो सपा की तरफ बढ़ जाए।
अच्छा, जो नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपके साथ सिराज, आप देख रहे हैं next9political byte. Uttar Pradesh की राजनीति में इस वक्त एक नाम फिर से चर्चा में आ गया है, दरअसल aparna yadav. भारतीय जनता पार्टी की नेता aparna yadav को लेकर के ये कयास लगने अब शुरू हो गए हैं कि क्या aparna yadav समाजवादी पार्टी की प्रचंड जीत देखते हुए फिर से समाजवादी पार्टी में वापसी करती हुई नजर आएंगी। और जिन तीन सीटों पर जो विधायक थे वो सांसद अब बन चुके हैं, जीत दर्ज कर चुके हैं, ऐसे में वो सीटें फैजाबाद, अंबेडकर नगर है, क्या इन सीटों पर जो है कहीं ना कहीं aparna yadav चुनाव लड़ती हुई देखी जाएगी समाजवादी पार्टी के टिकट पर? क्योंकि जिस तरीके से सांसद जो है ये विधायक बने हैं, ऐसे में उपचुनाव होना तय है। और aparna yadav को लेकर के बीते दिनों यानी चुनाव प्रचार के दौरान जिस तरीके से शिवपाल सिंह यादव ने कहा था कि aparna yadav यादव परिवार का हिस्सा है और भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से उनके साथ व्यवहार कर रही है, कहीं ना कहीं वो एक कह सकते हैं समानता उन्हें नहीं दी जा रही है, जो सम्मान उन्हें मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है और ऐसे में उन्हें समाजवादी पार्टी में वापसी करनी चाहिए। aparna yadav को लेकर के जब उनसे सवाल किया गया कि आ, आप जो है डिम्पल यादव के खिलाफ चुनाव लड़ती हुई नजर आ सकते हैं, उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि परिवार के किसी भी सदस्य के खिलाफ वो कभी भी चुनाव लड़ती हुई नजर नहीं आएंगी। और ऐसे में जिस ढंग से इस बार के लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने प्रचंड बहुमत हासिल की है, क्या इस बात के इशारे दे रही थी aparna yadav कि अब कहीं ना कहीं वक्त आ गया है कि एक बार फिर से परिवार की पार्टी में वापसी करती हुई देखी जाए, उन्हें कहीं से भी चुनाव ना लड़वाना, ये चाहे वो विधानसभा का हो लोकसभा का हो, तो क्या अब लगता है कि aparna yadav समाजवादी पार्टी में दोबारा वापसी करती हुई नजर आएंगी?
देखिए, 2022 का विधानसभा चुनाव होना था और 2022 का विधानसभा चुनाव से पहले ही aparna yadav ने समाजवादी पार्टी को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया था। उनके साथ ये पूछा गया था उनसे कि आखिरकार वजह क्या है कि आप भारतीय जनता पार्टी में आ गई, समाजवादी पार्टी, या कहें कि क्या आपसी कलह आपके परिवार में देखने को मिल रही है, क्या डिम्पल यादव को वो जगह दी जा रही है जो जगह आपको नहीं दी गई है? लेकिन ये तमाम जो सवाल खड़े होते हुए नजर आए परिवार पर, तो aparna yadav ने ये तमाम सवालों को दरकिनार कर दिया, यानी कि खारिज कर दिया। वो कहती हुई नजर आई कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कामों से प्रभावित हुई हैं और नरेंद्र मोदी की विचारधाराओं को आगे ले जाकर उनके नेतृत्व में ही काम करना चाहती हैं। लेकिन काम करना चाहती हैं ये बात aparna yadav ने कही थी। काम किसके बलबूते पर करेंगी, जब वो सांसद होंगी या विधायक होंगी या फिर वो यहाँ पर कोई राज्यसभा में जाती हुई नजर आएंगी, निर्विरोध यहाँ पर जैसे चुने जाते हैं, जैसे कि आप किसी को भी आगे कर सकते हैं। लेकिन देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी में जगह नहीं मिली। aparna yadav के सामने मंत्री पद के चुनाव यहाँ पर बीत जाते हैं, पार्षद के चुनाव निकल जाते हैं, सांसदी के चुनाव निकल जाते हैं। आप ये देखिए कि लोकसभा का चुनाव इतना बड़ा चुनाव जिसका इंतजार पांच साल कर पांच साल तक सभी पार्टियां करती हुई नजर आती हैं, लेकिन उस चुनाव में भी aparna yadav ने अगर मैनपुरी से मना कर दिया चुनाव लड़ने से, कन्नौज से मना कर दिया चुनाव लड़ने से, बदायूं से चुनाव लड़ने से मना कर दिया, लेकिन रायबरेली पर तो संतुष्ट होती हुई नजर आई थी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने रायबरेली से उन्हें उतारने का फैसला नहीं किया। अब नतीजन ये रहा कि भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा। राहुल गांधी ने किस तरीके से बहुमत के साथ रायबरेली को जीत लिया, ये जग जाहिर है। तो यही बात है कि अगर aparna yadav को भारतीय जनता पार्टी उतारती हो, हो सकता था कि राहुल गांधी का वोट वो अधिक यहां पर काट सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो ये है भारतीय जनता पार्टी की नीतियां जो अपनी ही महिला नेत्रियों का अपमान करती हैं। नारी सशक्तिकरण की बात करते हैं लेकिन नारियों का सम्मान नहीं होता है। आप ये देखिए कि जयंत चौधरी समाजवादी पार्टी को छोड़कर आए, यहाँ पर दो सीटें उन्हें दे दी जाती हैं, चुनाव लड़ते हैं, बागपत और बिजनौर से सम्मान क्या हुआ, मंच पर जगह भी नहीं मिली। ओपी राजभर लड़ते लड़ते कैबिनेट में जगह पार लेते हैं, अपने बेटे को लोकसभा का चुनाव घोसी से लड़ाते हैं, क्या नतीजा निकला, हार का सामना करना पड़ा। पार्टी उनके खिलाफ एक्शन ले सकती है, इस बात की चर्चाएं तेज हो गई। इसलिए aparna yadav को जगह ना देना ये भारतीय जनता पार्टी की गलती है। लेकिन aparna yadav अभी भी अगर कोई फैसला नहीं लेती है तो वो उनकी गलती होगी। इसलिए ये कहा जा रहा है कि aparna yadav को अब फैसला ले लेना चाहिए कि अब वो सपा की तरफ बढ़ जाए।
अच्छा, जो सवाल उठ रहे हैं कि जिस ढंग से शिवपाल सिंह यादव ने खासतौर पर aparna yadav को लेकर के जो बयान जारी किया था, उसके बाद से कयास लगाए जा रहे थे कि लोकसभा चुनाव के बाद aparna yadav फिर से समाजवादी पार्टी में वापसी करती हुई नजर आती हैं। और मुझे लगता है वापसी करने का इससे बेहतर मौका हो नहीं सकता, जब उत्तर प्रदेश में और पूरे देश में, बल्कि ये कहें उत्तर प्रदेश में नंबर वन और देश में जो है तीसरे नंबर की पार्टी इस बार समाजवादी पार्टी बनकर उभरी है। और जिस ढंग से समाजवादी पार्टी ने प्रदर्शन किया है, जाहिर सी बात है अगर aparna yadav इन तीनों ही सीटों से किसी भी सीट पर उपचुनाव लड़ती हैं तो जीत तो मिलेगी ही। और जिस तरीके से आने वाले समय में अब विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं, तो क्या aparna yadav को वाप जो है वापसी करते हुए नजर आ सकती हैं या फिर इस पर कुछ बड़ा फैसला ले सकते हैं, या फिर भारतीय जनता पार्टी उनको मौका देते हुए नजर आएगी, जैसा कि उन्होंने इच्छा जाहिर की थी कि प्रियंका गांधी के खिलाफ जब ये हवा चल रही थी कि प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ेंगी, तो कैसे देख रहे हैं आप?
देखिए, अगर हम बात करें भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ अगर मौका दे सकती है विधानसभा चुनाव में दे सकती है, लेकिन ये मौका तो सपा की तरफ से भी दिया जा सकता है। सपा के पास तो जीती हुई सीटें हैं, उस जीती हुई सीटों पर अगर उपचुनाव हो जाते हैं तो aparna yadav के लिए ये एक अच्छा मौका हो सकता है। करहल की बात करें, फैज़ाबाद की बात करें, अंबेडकर नगर की बात करें, तो यहाँ से जो विधायक थे वो सांसदी का चुनाव लड़ते हुए नजर आए, यानी कि लोकसभा का चुनाव उन्होंने लड़ा। जैसे कि अवधेश प्रसाद की बात करें, वो फैज़ाबाद से विधायक थे लेकिन सांसदी का चुनाव लड़ते हुए नजर आए। यहीं पर लालजी वर्मा हैं जो यहाँ से अंबेडकर नगर से चुनाव लड़ते हुए नजर आए थे, 2022 में विधानसभा का चुनाव जीता। और करहल की बात करें, यहाँ से चुनाव akhilesh yadav ने लड़ा, चुनाव तीनों ने जीता, तीनों विधायक थे लेकिन लोकसभा का भी चुनाव लड़ा और तीनों लोकसभा का चुनाव भी जीतते हुए नजर आए। यानी कि अब केंद्र में जाएंगे तो ये सीटें खाली होंगी और इन सीटों के खाली होने के बाद उपचुनाव होगा, विधानसभा चुनाव तो वैसे ही है। तो उपचुनाव की बात करें तो ये तो सपा के खाते में पहले से ही है, तो फायदा यहाँ पर हो सकता है कि जिस भी प्रत्याशी को यहाँ पर टिकट समाजवादी पार्टी देती है तो उसके लिए बेहतरीन होगा। तो aparna yadav के पास ये एक गोल्डन चांस के रूप में आप देख सकते हैं कि सपा में वापसी कर लें, और वापसी के तहत उन्हें कर भी लेनी चाहिए क्योंकि सपा के खिलाफ वो नहीं गई, अपने परिवार के खिलाफ कभी नहीं गई। जब अपने परिवार के खिलाफ जाना ही नहीं है तो अपने परिवार के साथ मिलकर चुनाव लड़ लें। 2007 में भी उन्होंने विधानसभा का चुनाव यहाँ पर सपा के टिकट से लड़ा था लेकिन हार गई थी। इसका मतलब ये नहीं कि आप पार्टी छोड़ देंगे। तो कई कमियां यहाँ पर नजर आई aparna yadav की, लेकिन aparna yadav के पास मौका है, अगर सपा में आती हैं, 3 सीटें मौजूद हैं, सपा अगर चाहती तो 3 सीटों में से भी कोई भी सीट उन्हें दे सकती है, क्योंकि जिम्मेदारियों को लेकर शिवपाल यादव ने पहले ही दावा किया था।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से aparna yadav को लेकर के अब सवाल उठ रहे हैं कि क्या aparna yadav समाजवादी पार्टी में वापसी करती हुई नजर आएंगी, और जाहिर सी बात है भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से उनके साथ जो है नीतियां बनाई या यूं कहें कि सामान्य कार्यकर्ता की तरह एक व्यवहार हुआ, उसके बाद से लगातार सवाल उठ रहे थे कि aparna yadav अब जो है कहीं ना कहीं वापसी करती हुई नजर आएंगी। लेकिन फिलहाल देखना दिलचस्प होगा कि आखिर एक बार फिर से क्या aparna yadav समाजवादी पार्टी में वापसी करती हुई नजर आती हैं और कहीं ना कहीं चुनाव लड़ती हुई भी देखी जा सकती हैं। अब देखना दिलचस्प होगा, aparna yadav को फैसला लेने का वक्त आ गया है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।